हलो अरिवन स्वागत है आपका वेन आईएस के यूट्यूब चेनल पर आज का जो हमारा सेसन है वो 2024 में जो नया सिलेवस जुड़ा है उससे संबन देते हैं 2024 के मेंस के सिलेवस में GS2 Part A Unit 5 में हम लोगों ने देखा है कि एक नया टॉपिक जुड़ गया है administration of MP मध्य प्रदेश का प्रशासन इसके पहले जो 2020 से लेकर के तेज तक का सलिवस था उसमें जोड़ा गया था लोग प्रशासन के सिद्धान से संबन देत टॉपिक्स ते अभी यहां पर राज्य प्रशासन से संबन देत टॉपिक्स जोड़ दिये गए जो कि बैवारिक भी है और बहुत महत्रपूर्ण है और इंट्रेस्टिंग तो इसको हम लोग वन वाई वन करके डिस्कस कर लेते हैं तो जो पहला टॉपिक आप देखेंगे उसमें लिखा हुआ है वो प्रसाशन समझने के लिए सबसे पहले हम मध्यप्रदेश का territorial division समझ लेते हैं छेतरी भागौलिक जो विभाजन किया गया है प्रसासन के convenience के लिए प्रसासनिक सुविधा के लिए तो आप देखेंगे कि सभी राज्जियों में लगभग लगभग जो राज्जी की राजधानी होती है एक capital इसे मध्यप्रदेश के केस में क्या है बोपाल सभी राज्जियों को समभागों में बाटा गया है जिनको हम अंग्रेजी में divisions करते हैं और divisions के नीचे फिर जिले होते हैं जिले फिर तहसीले बटे होते हैं तहसील ब्लॉक में और ब्लॉक जो ते गाउं में विवाजित ह होते हैं तो सबसे छोटी काई जो होती है प्रसासन की होती है गाउं या ग्राम तो capital से हम नीचे जाते हैं तो divisions होते हैं इसको हैंदी में कहा जाता है संभाग जहां का जो मुख्या होता है वो होता है कमिशनर यह भी हमारे सिलेवस में इसको भी हम लोग डेटेल में बाद म पढ़ेंगे डिविजिंस के नीचे डिस्ट्रिक्ट्स यानि के जिले जिले के नीचे तसील इसके नीचे ब्लॉक होते हैं और यहां से नीचे विलेज होता है यानिकी गाव अब अगर बात कहें तो डिविजिंस का जो हैड होगा कमिशनर है डिस्ट्रिक का कलेक्टर या डिस्ट्रिक मज़स्ट्रेट भी कहते हैं तहसील में परसासनिक हैड जो होता है वो तहसीलदार ब्लोक में पोस्ट होती है वीडियो की ब्लोक डवल Turkish है और वीलेज में ग्राम पंचाय सचीव जो होता है आई कि विलेज सेक्रेटरी भी उसको कहते हैं ग्राम पंचायत सचीवो सासन का जो है प्रतनेधी होता है तो यह मुटा मुटा एक डिवीजन है टेरिटोरियल की राज जी जो होता है उस संभाग में बटे होते हैं संभाग जिले में जिले तहसील में तहसील ब्लॉक और फिर गाउं तक तो यहां तक का अड्मिकेशन पूछा गया है अगर आप देखेंगे शिलेवस में तो डिवेजन भी लिखा गया है डिस्ट्रिक्ट भी लिखा गया है औरtı विलेज एडमिकेशन को local self government के अंतरगत शामिल कर लिया गया है उसी के अंतरगत तो हम लोग का जो आज का टॉपिक है वो है secretariat तो सबसे पहले हम लोग यह समझ लेते हैं कि secretariat के बारे में हम लोग को क्या-क्या बातें आनी चाहिए क्या-क्या हमें पढ़ना चाहिए क्या-क्या पूछा जा सकता एक्जाम में तो पहले तो इसके बारे में इसकी इंट्रोड़क्शन यानी परिचाय यह होता क्या है क्या meaning of secretariat क्या है फिर यह organization इसका संगठन कैसा है इसके संगठन में क्या शामिल होता है फिर परसनेल परसनेल यानी कौन से कर्मचारी यहाँ पर कारी करते है उनकी hierarchy या उनका पद सुपान कैसा होता है और फिर इनका function किसका secretariat का इसको हम role भी लिख सकते है यानी कारिया भूमिका secretariat क्या भूमिका निभाता है राज्य प्रशाषन में या क्या कारी करता है तो secretariat की यह जो चार डाइमेंशन है वन बाई वन हम लोग इसको डिसक्स करते हैं चलिए इंट्रोडक्शन के अगर हम लोग बात करें तो secretariat के बारे में हम लोगों को यह पता होना चाहिए कि secretariat जिस तरह प्रशाषन के अलग अलग विभाग होते हैं चलिए अगर होती हैं, क्लूड़क्शन में बहुत सा टंत्रिकाएं होती हैं क्यां कि कुछ भी घटनाय घटती हैं चोट लगती है तो उसकी सुमच न कहा जाति है ब्रेन को जाती है, त्रुम ईल्शन के तहरु उसी तरह प्रशाषन में कुछ भी घटित हो रहा होता है is the nerve center of state administration means Rajaprasasana का ये केंद्र होता है इस पॉइंट की वजाए हम लोग इसको ऐसे समझ ले कि सेक्रेटरियेट में पहुँ सरे डिपार्टमेंट्स होते हैं ये कंपोजिशन पार्ट में भी पढ़ेंगे और उन डिपार्टमेंट्स के दो मुखिया होते हैं एक होता है पॉलिटिकल हेट जो के मनिस्टर होते हैं और दूसरा होता है सेक्रेटरी या जिसको सीविल सीविल सेविल सर्वेंट होता है वह उसको हैड करता है तो हम लोग और इंटायर जो सेक्रेटरियेट है वह हैड किया जाता है चीफ सेक्रेटरी के द्वारे तो सेक्रेटरियेट इस एड्मिनिस्ट्रेटिवली हेड़ेड बाई चीफ सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी भी हम लोगों के सेलिवस का पार्ट है तो उसके बारे में भी पढ़ेंगे अलग से टॉपिक में इट कंसिस्ट यानि इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं वेरियस डिपार्टमेंट्स इट कंसिट्स वेरियस डिपार्टमेंट्स Politically headed by ministers and administratively by senior civil servant called secretary and administratively by secretaries और सीनियार आई एस तो यह तीन लाइन का एक छोटा सा हम लोग डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं जब भी सेक्रेटरेट के बारें पूछा जाए कि यह नर्व सेंटर होता है केंद्र होता है राजी प्रशाशन का सेक्रेटरियेट पूरी तरह से इंटाइरली हैड किया जाता है चीफ सेक्रेटरी के द्वारा प्रशाशनिक तौर पे और इसके अदरत वैरियर्यस डपार्टमेंट्ट्स होते हैं बहुत सारे भीभाग होते हैं जिनके राजनीतिक मुख्या मंत्रीगन होते हैं और संगठन कैसा है इसका संगठन तो हम लोग लिख सकते हैं सेक्रेटरियेट कंसिस्ट ओफ 15 to 35 departments depends on government सरकार के उपर निर्भार है कि वो कितने department बनाना चाहती है पर जनरली देखा गया कि 15 से 35 विभाग होते हैं पूरे राज्जी में तो यह लिख सकते हैं फॉर एक्जम्पल इसने यहां पर हमको उदारन भी लिखना पड़ेगा जनरल अड्मिनिस्ट्रेशन जिसको हम जी एडी के नाम से भी जानते हैं रिवेन्यू डेपार्टमेंट फेनांस होम डिपार्टमेंट एड्सेक्टर इस तरह के बहुत साजेल डिपार्टमेंट बहुत सारे इस तरह के डिपार्टमेंट हो सकते हैं और इन सभी में एक एक जो होते हैं सेक्रेटरी जो होते हैं हेड होते हैं और एक-एक मंत्री होते हैं वो राजनेतिक प्रतिमिधी होते हैं या उनको हम कहते हैं कि वो नौन पर्मानेंट एक्जिकेटिव हैं वो क्यों पांस साल के लिए आते हैं जबकि जो अप्रमानेंट एक्जिकेटिव कहलाते हैं तो और दर्की ऑफ ओफिसर्स इन सेक्रेटरियेट यानि सचवाले में जो अधिकारी गण काम करते हैं उनकी पद सोपान क्या होता है सबसे सीनियर कौन होता है और उसके नीचे किस प्रकार से वो पद सोपान चलता जाता है तो सबसे उपर जो होगा सेक्रेटरी यह मैं जनरल बातें करता हूँ एंपी के केस में कुछ चीज़ों में डिफरेंस है वो जस्ट इसके बाद हम लोग डिसक्स कर लेंगे सेक्रेटरी देन अडिशनल सेक्रेटरी देन जोइंट सेक्रेटरी देन डेपुटी सेक्रेटरी और उसके बाद नीचे अंडर सेक्रेटरी इसके नीचे असिस्टेंट सेक्रेटरी भी कभी कभी होता और कभी कभी नहीं होता और उसके नीचे फिर करमचारी आ जाते हैं सेक्षन ओफिसर्स असिस्टेंट सेक्षन ओफिसर्स अपर डिवीजन क्लर्क लोबर डिवीजन क्लर्क तो मेली ओफिसर्स की हारार्की यह होत यानि कि मद्र प्रदेश सचिवाले, तो मद्र प्रदेश सचिवाले का एक नाम है, किस नाम से जाना जाता है, इसको बोला जाता है, वल्ला भावन, यह भी इंपोर्टेंट है, क्योंकि MP के context में पढ़ना है MP के संदर में पढ़ना है तो MP से related जो specific जानकरी है वो भी हमें पता होने चाहिए और वो एक्जाम में लिखना होता है तो MP के secretariat को या सचवाले को वल्ला भावन के नाम से जाना जाता है और यहां पर अगा administratively बात किया जाएं तो जो departments है यहां पर पोस्ट है ज्यादा तर डिपार्टमेंट्स में प्रिंसिपल सेक्रेटरी या प्रमुक सच्चिव यह सबसे बड़ा अधिकारी होता है department का प्रसाशनिक तोर पे इसको हिंदी में कहा जाता है प्रमुक सच्चिव इसके नीचे secretary और फिर वही पत्सोपान है है अडिशनल सेक्रेटरी deputy secretary and so on additional secretary को हेंदी में करते है अपर सच्चिव अधिश्टर हम देखते हैं आदेश पर लिख सगनिचर होते हैं अपर सच्चिव के अपर सच्चिव इनको सच्चिव कहते हैं hp के case में ये पॉस्ट है principal secretary के create की गई है जैसे आप किसी ब्सवू डिपार्टिमेंट की पर आप जा सकते हैं तो आप देखेंगे मौलिखा होगा श्री संजय दुबे प्रिंस्पल सेक्रेटरी और उनके नीचे दो सेक्रेटरी जैंट उनके नाम दिये गए हैं तो बाकी जगों पे सेक्रेटरी होते हैं तो हम लोगों को MP के कंटेक्स्ट में ध्यान रखना अगर मा हैं फिर जो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट डाइमेंशन है या रोल रोल ऑफ सेक्रेटरियेट क्या भूमिका निभाता है तो अगर हम लोग भूमिका की बात करते हैं तो वन बाई वन इसके जो फंक्संस हैं वो सारे हम लोगों को याद होनी चाहिए समझने की बजाए मैं इस बात पर जोर दूँगा कि कैंडिडेट को इन सारे फंक्संस को याद कर लेना चाहिए लेकिन दिमाग में इस तरह से बठाना चाहिए कि बहुत मेहनत ना लगे वो मैं बताऊंगा आप लोगों को कि एक प्रकार के कारियों को एक साथ हम लोगों को लिख लेना है तो प विच परफॉर्म्स फॉलॉइंग फंक्संस देखिए मैं आप लोगों को इस पूरे सेशन में question answer format के रूप में discuss कर इसलिए कर रहा हूं क्योंकि exam में इसी तरह लिखना होता है क्यों बाते करने से आप नहीं सीख पाएंगे कि हमें लिखना कैसे है तो हमें यह सीखना है कि writing में answer writing हमें कैसे करनी है तो basically format यहीं है कि इस तरह से प्रशन पूछा जाएगा last मैं यह भी discuss करूँ है क्या क्या प्रशन में बन सकते हैं और आप घर पे लिखने का try करिएगा इसको तो अब एक समझने वाली बात है कि staff agency मैं इसको क्यों कहा यह staff and line public administration के दो technical terms हैं जिनके बारे मैं थोड़ा सा बता देता हूं आपको staff and line यह दोनों जो शब्द हैं यह defense से लिए गया है रक्षा छेत्र से लिए गया है defense में जो संस्थान या जो टुकडियां front में काम करती हैं यानि कि लड़ाई लड़ती हैं दुस्मनों से उन्हें कहा जाता है line agencies यानि जो लड़ाई लड़ती हैं combating agencies जो उनको support करती हैं जैसे medical services provide करना food provide करना intelligence provide करना they are called staff agencies यानि जो front पे काम करेगा वो line या उसको field agency भी कहा जाता administration में और जो back office में काम करता है उसके कहते हैं staff agency तो प्रशासन के संदर में administration के context में जो secretariat है ये एक staff agency है ये backup office है ये field में या front पे काम नहीं करता है तो front का पे कौन काम करता है line agency के रूप में किसको कहेंगे तो line agency का example है district administration जेला है तहसील है ये क्या है लोगों से सीधे संपर्क में होते हैं इसलिए उन्हें line agency का आ जाता है तो कभी अगर आपको ये term भी पूछ लिया जाता है कि line agencies क्या होती है administration में तो वे agencies या वे संस्थ पान जो लोगों से direct deal करते हैं जैसे के जेला प्रशासन तहसील प्रशासन वह कहलाएंगी line लेकिन जो backup office में काम करते हैं वह staff है जैसे की सेक्रेटरियेट तो सेक्रेटरियेट एक staff agency है जो निमलखित कारी करता है इस तो से लिखेंगे और इनके कारियों के बारे में फिर हम लोग one by one करके discuss कर लेते हैं पहला काम to formulate यह राजी सरकार के नीती एवं कारिक्रमों का निर्माड करता है to formulate policies and programs policies and programs of government सरकार की नीतियों एवं कारिक्रमों को बनाना अब यहीं से इससे संबंदित नीतियों और कारिक्रम संबंदित जो जो कार यह करता है उसको हम लोग एक साथ लिख लेते हैं । तो अगर यए कारिक्रम बनाता है तो कहीं कहीं निश्चित तोर पर यह कौर्डिनेट भी करता होगा क्योंकि कोई भी नीती यह कारिक्रम जो सराज सरकार के होते हैं वो जनरली एक डेपार्टमेंट नहीं कर पाते हैं उसमें एक या दो डेपार्टमेंट smaller country a povo होता है तो समन्वे की जवाद पड़ती है तो यहीं से इसका एक फंक्शन क्रियेट हो जाता है टू कॉडिनेट पॉलिसी जैंड प्रोग्रेम्स अब कॉडिनेट कर रहा है तो फिर यह सुपर्वाइज भी करेगा इसको तो अगला जो फंक्शन हो जाएगा टू सूपर्वाइज पॉलिसी एंड प्रोग्रेम्स ऐसलियFF गवर्मेंट तो फॉर्मुलेशन गॉडिनेशन अज लौग होगार्म्स एक कह सकते हैं हमीं कि यह function है किसका, secretariat का, अब दूसरे field के तरब चलते हैं, fourth, formulate, या frames, जो भी word आपको ठीक लगे, दोनों use कर सकते हैं, formulate, legislate, legislation, legislation या laws, कानून को बोलते हैं, rules, नियम और regulations, quality में आपने पढ़ा होगा, यह तीनों अलग-अलग होते हैं, यानि सचीवाले कानून, नियम और वी नियम का निर्मान करता है, फिर, functions as, think tank, of government, government किसी भी निड़य पे, कोई निड़य लेना चाहती है, किसी मुद्दे पे निड़य लेना चाहती है, तो विचार विमर्स का जो कारे होता है, वो सचीवाले में किया जाता है, फिर क्या लेक सकते हैं, लेक स्चारे में चाहती हूं किसी बीड़य बीडिये लेकरते हैं, मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ कि मंत्रियों की मदद करते हैं सची वाले राज्य विधान सभाई या विधान भावन में जो उनके जिम्मेदारियां उसके निर्वहन में कि पॉर इक्जामपल उधारण के लिए खज offense ai क्वेश्टेंद्स गाइक आंसरींग फिए खज्यान स्टिय LIN जानते हैं लिए पच्छी जल के जो नेता होते हैं या विधान सभाई का जो सधस्ते होते हैं वो मंत्रियों से उनके विभागों से संबंदित सवाल पोचते हैं उन सवालों के जवाब देने के लिए मंत्रियों के पास पर्याप्त मात्रा में आकड़े एवं जानकारी होनी चाहिए और यह जानकारी उप्रब्द कौन करवाता है यह सची वाले करव मेजर्स उपाय धोड़ते हैं राज जी की स्थिति को बैतर करने के लिए टो एक्स्पोर मेजर्स टो इंप्रूव फाइनेंसियल पोजीशन इंप्रूव फाइनेंसियल पोजीशन ऑफ स्टेट या निराज जी की आर्थिक स्थिति को बैतर करने के लिए यह एक्स्प्लोर करते हैं ऐसे उपायों को ढूड़ते हैं बनाते हैं खोजते हैं इसके अलावा एक और भी इंपोर्टेंट कारी जो है हम लोग आगे पीछे भी लिख सकते हैं सेक्रेटरियट फ्रेम्स या मेक्स बजट बजट का निर्बार्ण बजट बहुत ही जरूरी चीज़ हैं एंड इंपोज कंट्रोल ओन एक्स्पेंडीचर अन्य राजियों केंद्रे के साथ जो कॉंटक्ट करना होता है वो भी काम सेक्रेट करता हैं तो कॉंटक्ट्स विद या कमुनिकेट विद अधर स्टेट्स और सेंट्रल गवर्रम्र्म्र्म्र्म्र्म्र्म्र्म्र्म्र्ण एक फंक्शन ओल एक सकते हैं तो अप्रीव तो अप्रूव सर्विस रूल्स तो यह 10 पॉइंट्स परियाब था अगर यह 10 मार्क्स में भी आता है कि वाट दो यू तो भी आप इसको बड़े अच्छे से लिख सकते हैं दो पीज में दस तो यह किवल इसके फंक्शन सी हो गया लेकिन प्रॉपर इन हेडिंग्स के अंतरगत अगर पूछा जाता है से क्या समझते हैं राज प्रुसासन में इसकी क्या भूमिका होती है तो आपको प्रॉपर अगले पेज पर जो क्वेस्टेंज आप प्रेक्टिस कर सकते हैं तू मारकर के लिए वाट दो यू मीन बाए सेक्रेटरियेट सेक्रेटरियेट से आप क्या समझते हैं हूँ इस दा है एड़ आफ एंटायर सेक्रेटरियेट पूरे सचवाले का प्रमुक कौन होता है यह आपके टू मारकर्स बन सकते हैं सेवन मारकर्स में क्वेस्टिन बन सकता है वाट इस सेक्रेटरियेट एक्स्प्लेट इस ओगनाईजेशन 11 मारकर के लिए 10 मारकर हो गया अब 11 मारकर नहीं है तो 10 मारकर के लिए discuss the role of secretariat in state administration तो पूरा आपको यह discuss करना होगा प्राइ करिए गया इसको घर पे लिखने की अगले क्लास में अगले सेशन में आप लोगों को चीफ सेक्रेटरी के बारे में discuss करूँगा आपका कोई सुझाव हो कोई question हो तो आप comment box में हमें जरूर बताए हम लोग उस पर विचार करेंगे थैंक यू आज के लिए इस सेशन में इतना ही मिलते हैं नेक्स सेशन में जब हम लोग पढ़ेंगे चीफ सेक्रेटरी तन्यवाद झाल